दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको मिलेंगे computer g.k से संबंधित पंद्रह महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जो कि पाँच सौ से ज़्यादा अधिक क्वेश्चंस हैं जिनकी मैं सीरीज चला रहा हूं। दो वीडियो इस सीरीज की मैं आपको पोस्ट कर भी चुका हूं, जिनमें आपको पंद्रह पंद्रह करके तीस क्वेश्चन आप देख चुके हैं। और आगे की जो वीडियो है वो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं, जिसमें पंद्रह बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों, मैं शिवांग Bhardwaj स्वागत करता हूं आपका अपनी वीडियो पर। वीडियो को जरूर देखिएगा, वीडियो लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा, जिससे कि आपको आगे आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रह सकें। चलिए शुरू करता हूँ क्वेश्चन नंबर इकतीस से। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, प्रमुख मेमोरी किसके समन्वय से कार्य करती है? जो computer की प्रमुख मेमोरी है होती है वो किसके समन्वय से कार्य करती है, यानी किसके साथ मिलकर कार्य करती है? तो आंसर है हमारा c.p.u। c.p.u के साथ मिलकर या c.p.u के समन्वय से वो कार्य करती है। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है आपका, micro processor जो computer का मस्तिष्क होता है उसे कहा जाता है। तो जिस तरह इंसानी मस्तिष्क सोचने समझने का कार्य करता है, इसी तरह computer में जो micro processor होते हैं वो सोचने और समझने का कार्य करते हैं, उसे computer का मस्तिष्क बोलते हैं। लेकिन micro processor को और हम क्या कहते हैं, माइक्रोचिप। <clears throat> micro processor को हम माइक्रोचिप भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर तैंतीस है आपका, computer द्वारा प्रोड्यूस किया गया परिणाम है। computer कोई भी प्रोसेसिंग कार्य करता है, उसके द्वारा जो computer प्रोड्यूस किसी <coughs> मटेरियल को प्रोड्यूस करके जो परिणाम निकालता है वो क्या कहलाता है? तो वो आउटपुट कहलाता है। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किया जाता है। computer में हम कोई भी नॉलेज अगर इनपुट करते हैं तो उसका जब आउटपुट में रूपांतरण होता है तो वो किसके द्वारा होता है? तो इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण जो है वो c.p.u के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर पैंतीस है, प्रोसेस्ड डेटा को कहते हैं। प्रोसेस्ड डेटा प्रोसेस भी इसको हम बोल सकते हैं और इसको आउटपुट भी हम कह सकते हैं। प्रोसेस डेटा जो होता है वो प्रोसेस के फलस्वरूप हमें मिलता है, प्रोसेस के अकॉर्डिंग मिलता है, जैसे हम प्रोसेस भी कहते हैं और, और आउटपुट भी कहते हैं। <clears throat> छत्तीस नंबर क्वेश्चन है आपका, c.p.u का मुख्य घटक है, यानी c.p.u के मुख्य घटक क्या क्या हैं या c.p.u के मुख्य पार्ट क्या क्या हैं? तो c.p.u तीन भागों में होता है। नंबर एक आपका कंट्रोल यूनिट है, नंबर दो आपका मेमोरी यूनिट है और नंबर तीन आपका अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट है। तो ये तीन जो होते हैं ये computer के c.p.u के मुख्य घटक होते हैं। computer में जो c.p.u होता है उसके मुख्य घटक होते हैं। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है आपका, computer की क्षमता है। <clears throat> computer की क्षमता क्या है? computer की क्षमता जो है वो सीमित क्षमता होती है, क्योंकि computer एक निश्चित ही सीमा तक कार्य कर सकता है। जितना हम उसमें इनपुट दे सकेंगे computer उतना ही आउटपुट कर सकता है। इस ऐसे समझ सकते हैं हम, या फिर कोई भी मशीन होती है उसकी एक निश्चित अवधि क्षमता होती है, इसीलिए ये भी एक सीमित क्षमता वाला, इसकी भी क्षमता जो है सीमित होती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, computer को किस प्रकार की बुद्धि की संज्ञा दी गई है? तो computer जो है वो मानवकृत यानी कि मनुष्य द्वारा बनाया गया है, इसलिए इसकी बुद्धि को कृत्रिम की बुद्धि की संज्ञा दी गई है। इसको हम कृत्रिम बुद्धि भी कहते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, <clears throat> मनुष्य की स्मरण शक्ति computer की तुलना में होती है। मनुष्य की जो स्मरण शक्ति है वो computer की तुलना में सामान्य होती है, क्योंकि मनुष्य की स्मरण शक्ति की एक विशेषता ये है कि ये किसी भी चीज़ को ज़्यादा समय हो जाने पर भूलने लगता है, लेकिन computer में <laughs> ऐसा नहीं है। computer में जो भी चीज़ एक बार सेव हो जाती है वो जब तक डिलीट ना की जाए तब तक वो सेव रहती है। क्वेश्चन नंबर चालीस है, मानव मन तथा computer में किसकी गति अधिक है? मानव मन तथा computer में जो गति की बात आती है तो मानव मन की गति अधिक होती है, क्योंकि मानव मन, मानव मन जो है एक नैनो सेकंड में लाखों बातें समझ सकता, सोच सकता है, यानी कि कहीं कहीं तक भी सोचने की क्षमता मानव मन में होती है। लेकिन computer में ये सोचने की <clears throat> या जो भी है गति होती है वो computer की बहुत ही कम होती है। क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, ईडीपी क्या है? <clears throat> ईडीपी जो है, ईडीपी का पूरा नाम होता है इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग। ईडीपी क्या है? ईडीपी इलेक्ट्रॉनिक डेटा प्रोसेसिंग है। क्वेश्चन नंबर बयालीस है, computer में सूचना किसे कहते हैं? तो computer में जो डाटा एकत्रित किया जाता है वही computer के लिए सूचना का कार्य करता है, तो एकत्रित डेटा को हम सूचना कहते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर तैंतालीस है, अब computer में हम डेटा किसे कहते हैं? हमने पढ़ लिया computer में जो सूचना होती है हम एकत्रित डेटा को सूचना बोलते हैं, लेकिन अब हम डेटा किसे कहेंगे? तो डेटा जो है वो चिन्ह एवं संख्यात्मक सूचना जो होती है उसको हम डेटा कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर चवालीस है, इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण किसके द्वारा? ये मैं पहले भी बता चुका हूँ, दोबारा से फिर आ गया ये। इनपुट का आउटपुट में रूपांतरण जो है वो c.p.u के द्वारा होता है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, computer में जाने वाले डेटा को क्या कहते हैं? तो computer में हम किसी डेटा को इन करते हैं, यानी computer में भेजते हैं तो उसको हम इनपुट कहते हैं, क्योंकि वो computer में इन कराया जाता है, इसलिए वो computer में डाला जाता है, इसलिए उसको हम इनपुट डाटा कहते हैं। तो दोस्तों ये 45 नंबर क्वेश्चन तक के आपके 15 महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपके इस वीडियो में हुए। आगे मैं और भी वीडियोज आपके लिए लेकर आता रहूँगा, तो इसके लिए बने रहिएगा मेरे चैनल के साथ। वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे कि आपको वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।